तो आप देख रहे हैं lifestyle विद Sangeeta Jha. आज हम बना रहे हैं सूजी से एकदम हेल्दी ब्रेकफास्ट, जो वेट लॉस में भी आपकी मदद करेगा, कम तेलों में बना हुआ है। इसके लिए मैंने एक कप सूजी लिया है और आधा कप दही। ये बहुत खट्टी दही नहीं है, नॉर्मल दही है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा थोड़ा पानी डाल के एक बैटर जैसा बना लेंगे, एकदम थिक बैटर। ये देखिए, मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स किया और ये एक थिक बैटर बन गया है। अब इसको 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। ये देखिए 10 मिनट हो चुका है। होने के बाद पानी सूजी ने सारे एब्जॉर्ब कर लिए हैं, सारे सोक कर लिए हैं। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती बारीक कटी हुई, थोड़ा सा प्याज बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा टोमेटो बारीक कटा हुआ और थोड़ा सा कैप्सिकम और बीन्स। जो भी सब्ज़ी आपके घर में उपलब्ध हो वो आप डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि जो मैंने डाला वही आप डालें, जो आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं आप। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और पानी डालकर इसका एक थिक बैटर बना लेंगे। बनाने के बाद मैंने थोड़ी सी ग्रीन चिली भी डाला है और स्वाद के अनुसार नमक और लाल मिर्च पाउडर, इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करके ये जो हमारा बैटर है वो बनकर तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे टू पिंच के लगभग बेकिंग सोडा, जो इसको अच्छे से फर्मेंटेशन देगा और अच्छा सा ये एकदम फ्लफी बनेगा। ये देखिए, मैंने अप्पे पैन लिया है, इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है और उसको अच्छे से ब्रशिंग कर ली है ताकि कहीं भी वो चिपके नहीं, अच्छे से निकल आए। ये देखिए, अच्छे से ऑयलिंग होने के बाद हम बैटर को थोड़ा-थोड़ा चम्मच की सहायता से डालते जाएँगे। ये अप्पे पैन में हमने डाल दिया और इसको हम कवर कर देंगे। ढककर तब तक पकाएँगे जब तक ये एकदम गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये देखिए, इसको उलट पलट के दोनों साइड से हमें पकाना है। ये बहुत कम ऑयल में बना हुआ हेल्दी ना ब्रेकफास्ट है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये आपके वेट लॉस में और आपकी मॉर्निंग को बिल्कुल हैप्पी बना देगा। एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगता है तो लाइक से सब्सक्राइब करें। ये देखिए, इसके लिए मैंने ग्रीन चटनी बनाई है, थोड़ी सी धनिया पत्ता लिया है, थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, अदरक, लहसुन और ग्रीन चिली, थोड़ा सा जीरा, काला नमक और नमक और थोड़ी सी मूंगफली डाली है। इन रोस्टेड है मूंगफली। इन सबको अच्छे से डाल के ढककर मैंने मिक्सी में चला लिया और थोड़ी सी टेस्ट के अकॉर्डिंग नींबू का रस डाला है। चटनी तो वैसे आप कैसे भी बना सकते हैं, हर घर में अलग-अलग तरह से बनती है। एक बार आप इस तरह से ट्राई करें, आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। ये देखिए, हमारा एकदम चटाकेदार चटनी तैयार है। इसके साथ आप अप्पे, sooji appe को ज़रूर ट्राई करें, ये एक हेल्दी ऑप्शन है।